Good morning friends, start करते हैं जनरल साइंस के टॉप ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस जो बार बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। सो गाइस, जिसने भी अभी तक हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को जल्दी से जल्दी शेयर कीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। कीटों में कितने जोड़ी टांग होती हैं? कीटों में कितनी जोड़ी टांग होती हैं? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी चार। कीटों में कितनी जोड़ी टांग होती हैं? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी थ्री। कीटों में तीन जोड़ी टांग होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मच्छर में लाल खून का उभर आना किस पर पोषण के कारण होता है? मच्छर में लाल खून का उभर आना किस पर पोषण के कारण होता है? ऑप्शन ए पौधे, ऑप्शन बी केंचुआ, ऑप्शन सी स्तनधारी, ऑप्शन डी तिलचट्टे। मच्छर में लाल खून का उभर आना किस पोषण के कारण होता है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी स्तनधारी। मच्छर में लाल खून का उभर आना परपोषण स्तनधारी के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिच्छू का विष कहाँ पर होता है? ऑप्शन ए पैरों में, ऑप्शन बी डंक में, ऑप्शन सी मुंह में, ऑप्शन डी हाथ में। बिच्छू का विष कहाँ पर होता है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी डंक में। बिच्छू का विष कहाँ पर होता है? डंक में। निद्रा रोग फैलाती है। ऑप्शन ए सीसी मक्खी, ऑप्शन बी जूं, ऑप्शन सी खटमल, ऑप्शन डी सैंडफ्लाई। निद्रा रोग फैलाती है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए सीसी मछली। निद्रा रोग सीसी मछली फैलाती है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। तारा मछली निम्नलिखित में से किस संघ का प्राणी है? तारा मछली निम्नलिखित में से किस संघ का प्राणी है? Option A Mollusca, option B Echinodermata, option C Arthropoda, option D मत्स्य।
तारा मछली निम्नलिखित में से किस संघ का प्राणी है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी इकाइनोडर्मेटा। तारा मछली इकाइनोडर्मेटा संघ का प्राणी है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, निम्न में से कौन मानव मात्र के लिए उपयोगी नहीं है? निम्न में से कौन मानव मात्र के लिए उपयोगी नहीं है? ऑप्शन ए मधुमक्खी, ऑप्शन बी रेशम कीट, ऑप्शन सी फीता कृमि, ऑप्शन डी केंचुआ। निम्न में से कौन मानव मात्र के लिए उपयोगी नहीं है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी फीताकृमि। फीताकृमि मानव मात्र के लिए उपयोगी नहीं है, क्योंकि मधुमक्खी, रेशम का कीट और केंचुआ तीनों ही मानव के लिए बहुत उपयोगी हैं। तो फीताकृमि ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा, जो मानव मात्र के लिए उपयोगी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जेली फ़िश के नाम से जाना जाता है। जेली फ़िश के नाम से जाना जाता है। Option A hydra, option B Abelia, option C Aurelia, option D इनमें से कोई नहीं। जेली फ़िश के नाम से जाना जाता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी ऑरिलिया। ऑरिलिया को जेलीफिश के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। मेढक का लार्वा क्या कहलाता है? मेढक का लार्वा क्या कहलाता है? Option A tadpole, option B pupa, option C maggot, option D ये सभी। मेढक का लार्वा कहलाता है, क्या कहलाता है? मेढक का larva. Option A correct answer होगा। मेढक का लार्वा टैडपोल लार्वा कहलाता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शीत रक्तीय प्राणी है। शीत रक्तीय प्राणी है। ऑप्शन ए मछली, ऑप्शन बी छिपकली, ऑप्शन सी मेढक, ऑप्शन डी यह सभी। शीत रक्तीय प्राणी है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी यह सभी। मछली, छिपकली, मेढक तीनों ही शीत रक्ती प्राणी होंगे, तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। इन यह सभी। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, विषैली छिपकली है। विषैली छिपकली है। Option A Varanus, option B chameleon, option C Heloderma, option D इनमें से कोई नहीं। विषैली छिपकली है।
करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी हिलोडर्मा। विषैली छिपकली कौन सी है? Heloderma. Option C correct answer होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, समुद्री सर्प को कहा जाता है। समुद्री सर्प को कहा जाता है। Option A cuttle fish, option B silver fish, option C devil fish, option D hydrophis. समुद्री सर्प को कहा जाता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी डेविल फ़िश। समुद्री सर्प को क्या कहते हैं? डेविल फ़िश कहते हैं। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, सर्प में मध्यकर्ण नहीं होता है, वे ध्वनि ग्रहण करते हैं। सर्प में मध्यकर्ण नहीं होता है, वे ध्वनि ग्रहण करते हैं। ऑप्शन ए जीभ से, ऑप्शन बी पैर से, ऑप्शन सी त्वचा से, ऑप्शन डी मुँह से। सर्प में मध्यकर्ण नहीं होता, वे ध्वनि ग्रहण करते हैं कहाँ से? ऑप्शन सी त्वचा से। सर्प में मध्यकर्ण नहीं होता, वे ध्वनि ग्रहण त्वचा से करते हैं। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। मेढक में फर्टिलाइजेशन की प्रकृति होती है। मेढक में फर्टिलाइजेशन की प्रकृति होती है। ऑप्शन ए बाह्य, ऑप्शन बी बाह्य व आंतरिक दोनों, ऑप्शन सी ये दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। मेढक में फर्टिलाइजेशन की प्रकृति होती है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए बाह्य। मेढक में फर्टिलाइजेशन की प्रकृति जो होती है वो बाह्य होती है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिकांश कीट श्वसन करते कैसे करते हैं? अधिकांश कीट श्वसन कैसे करते हैं? ऑप्शन ए त्वचा से, ऑप्शन बी वातक तंत्र से, ऑप्शन सी फेफड़ों से, ऑप्शन डी क्लोम से। अधिकांश कीट श्वसन कैसे करते हैं? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी वातक तंत्र से। अधिकांश कीट श्वसन वातक तंत्र से करते हैं। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तालाबों और कुओं में निम्नलिखित में से किस एक को छोड़ने से मच्छरों को नियंत्रित करने में मदद मिलती है? तालाबों और कुओं में निम्नलिखित में से किस एक चीज को छोड़ने से मच्छरों को नियंत्रित करने में मदद मिलती है? ऑप्शन ए घोंघा, ऑप्शन बी केकड़ा, ऑप्शन सी गैम्बूसिया, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तालाबों और कुओं में निम्नलिखित में से किस एक को छोड़ने से मच्छरों को नियंत्रित करने में मदद मिलती है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी गैम्बूसिया। गैम्बूसिया को छोड़ने से तालाबों और कुओं में मच्छरों को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, निम्नलिखित में से किस एक सर्प का भोज्य मुख्य रूप से अन्य सर्प है? निम्नलिखित में से किस एक सर्प का भोज्य मुख्य रूप से अन्य सर्प है? ऑप्शन ए रसल प्रिदाकू, ऑप्शन बी नागराज, ऑप्शन सी रैटन सर्प, ऑप्शन डी करैत। निम्नलिखित में से किस एक सर्प का भोज्य मुख्य रूप से अन्य सर्प है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी नागराज। नागराज एक सर्प का भोज्य मुख्य रूप से अन्य सर्प है। नागराज का जो भोज्य होता है वो अन्य सर्प होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, भारतीय वन्य जीवन के संदर्भ में उड्डयन वलगुल निम्नलिखित में से क्या है? भारतीय वन्य जीवन के संदर्भ में उड्डयन वलगुल निम्नलिखित में से क्या है? ऑप्शन ए चमगादड़, ऑप्शन बी गिद्ध, ऑप्शन सी बलाक, ऑप्शन डी चील। भारतीय वन्य जीवन के संदर्भ में उड्डयन वलगुल निम्नलिखित में से क्या है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए चमगादड़। भारतीय वन्य जीवन के संदर्भ में उड्डयन वलगुल चमगादड़ है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, निम्नलिखित में से किस में रक्त नहीं होता किंतु श्वसन करता है? निम्नलिखित में से किसमें रक्त नहीं होता किंतु श्वसन करता है? ऑप्शन ए केंचुआ, option B kangaroo, option C hydra, option D तिलचट्टा। निम्नलिखित में से किसमें रक्त नहीं होता किंतु श्वसन करता है? करेक्ट आंसर होगा हाइड्रा। हाइड्रा में रक्त नहीं होता फिर भी वो श्वसन करता है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, श्वसन की क्रिया संपन्न होती है। श्वसन की क्रिया संपन्न होती है ऑप्शन ए हरित लवकों में, ऑप्शन बी राइबोसोम में, ऑप्शन सी लाइसोसोम में, ऑप्शन डी माइटोकॉन्ड्रिया में। श्वसन की क्रिया संपन्न होती है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी माइटोकॉन्ड्रिया में। श्वसन की क्रिया संपन्न कहाँ होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में सी ओ टू की मात्रा लगभग कितनी होती है? हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में सी ओ टू की मात्रा लगभग कितनी होती है? Option A four percent, option B eight percent, option C twelve percent, option D sixteen percent. हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में सी ओ टू की मात्रा लगभग कितनी होती है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए फोर परसेंट। हमारी छोड़ी हुई सांस में हवा सी हवा में सी ओ टू की मात्रा लगभग चार परसेंट होती है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? क्रेब्स साइकिल में किसका संश्लेषण होता है? ऑप्शन ए पायरुविक अम्ल, ऑप्शन बी फ्यूमेरिक अम्ल, ऑप्शन सी लैक्टिक अम्ल, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए पायरुविक अम्ल। क्रेब्स चक्र में पायरुविक अम्ल का संश्लेषण होता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, अनॉक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद होता है। अनॉक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद होता है ऑप्शन ए फ्यूमेरिक अम्ल, ऑप्शन बी पायरुविक अम्ल, ऑप्शन सी जल, ऑप्शन डी लैक्टिक अम्ल। अनॉक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद होता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी लैक्टिक अम्ल। अनॉक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद होता है लैक्टिक अम्ल। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनीय अपशिष्ट कौन होता है? मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनीय अपशिष्ट कौन सा होता है? Option A urea, option B ammonia, option C ammonia nitrate, option D uric अम्ल। मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनीय अपशिष्ट कौन सा होता है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए यूरिया। मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनी अपशिष्ट यूरिया होता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त की अशुद्धियाँ किस अंग में जाकर छनती हैं? रक्त की अशुद्धियाँ किस अंग में जाकर छनती हैं? ऑप्शन ए फेफड़ों में, ऑप्शन बी हृदय में, ऑप्शन सी यकृत में, ऑप्शन डी वृक्कों में। रक्त की अशुद्धियाँ किस अंग में जाकर छनती हैं? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी वृक्कों में। रक्त की अशुद्धियाँ वृक्कों में जाकर छनती हैं। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, मानव मूत्र का पीला रंग किसके कारण होता है? Option A urochrome, option B bile, option C cholesterol, option D रुधिर। मानव मूत्र का पीला रंग किसके कारण होता है? करेक्ट आंसर होगा urochrome. Option A correct answer होगा। मानव मूत्र का पीला रंग यूरोक्रोम के कारण होता। मानव मूत्र का पीला रंग यूरोक्रोम के कारण होता है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा urochrome. Thank you so much guys for watching. Please like, share and subscribe.